नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Mere Sanskar चैनल में। हाजिर हैं पुनः एक नए वीडियो के साथ। Surya Grahan 20 अप्रैल को साल का पहला ग्रहण लग रहा है। ये ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। साल का पहला ग्रहण मेष राशि में लगेगा, इसलिए मेष राशि के जातकों पर इस ग्रहण का गहरा प्रभाव होगा। इस साल का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को लगेगा। भारतीय समय के अनुसार साल का पहला ग्रहण सुबह सात बजकर तीन मिनट शुरू होकर दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। ज्योतिष शास्त्र में भी ग्रहण को विशेष महत्व दिया गया है। वैसे तो ग्रहण एक महत्वपूर्ण खगोलीय घटना है, लेकिन धार्मिक रूप से इसे शुभ नहीं माना जाता है, क्योंकि यह वह समय होता है जब सूर्य के ऊपर राहु का प्रभाव बढ़ जाता है और सूरज ग्रसित हो जाता है। 20 अप्रैल को लगने वाला ये ग्रहण कंबोडिया, चीन, America, Singapore, Thailand, Antarctica, Australia, Vietnam, Taiwan, Papua New Guinea, Indonesia, Philippines, दक्षिण हिंद महासागर और न्यूजीलैंड में दिखाई देगा। भारत में यह ग्रहण नहीं देखा जा सकेगा। साल का पहला ग्रहण मेष राशि में और अश्विनी नक्षत्र में घटित होगा, इसलिए मेष राशि के जातकों पर इस ग्रहण का गहरा प्रभाव होगा। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से मेष राशि के जातकों को बहुत सावधान रहने की जरूरत है। ग्रहण के प्रभाव से मेष राशि के जातकों को बहुत कठिनाई उठानी पड़ सकती है। मेष राशि के जातकों को सूर्य ग्रहण के दौरान करियर में भी कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। इस ग्रहण से लोगों को कामों के अशुभ फल मिलेंगे। इस राशि के जातकों के बने बनाए काम भी बिगड़ सकते हैं। ये सूर्य ग्रहण आपका मानसिक तनाव बढ़ा सकता है। बेहतर होगा कि इस समय आप अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। वृषभ राशि। साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण वृषभ राशि के जातकों के लिए लाभ पहुंचाने वाला रहेगा। नौकरी में कार्यरत लोगों को जॉब के अच्छे प्रस्ताव मिलेंगे। आर्थिक मामलों के लिहाज से साल का पहला सूर्य ग्रहण शुभ रहेगा, ताएं हासिल होंगी। धनु राशि। धनु राशि के लोगों के लिए यह सूर्य ग्रहण सफलता दिलाने में कामयाब रहेगा। व्यापार में कार्यरत लोगों को अच्छा लाभ मिल सकता है। आत्मविश्वास में वृद्धि देखने को मिलेगा। भाग्य का अच्छा साथ मिलेगा, जिस कारण से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। वैवाहिक जीवन में सुख की प्राप्ति होगी। दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको पसंद आया है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि आने वाला वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.